हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले टी ट्वेंटी I series के थर्ड और फाइनल मैच के बारे में, जो कि होने वाला है England women's versus India women's, इन दोनों Teams के बीच में। दोस्तों ये मैच आज रात को 11 बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है काउंटी ग्राउंड चेल्म्सफोर्ड। तो दोस्तों फाइनल मैच है, एक एक से दोनों इक्वल चल रही है। जो मैच, जो टीम इस मैच को जीतेगी वो सीरीज को ले जाएगी। तो एक इंटरेस्टिंग मैच आपको देखने को मिल सकता है। या तो यहाँ पे इंडिया वुमेन्स मैच जीतेगी नियर टू नियर मार्जिन से, या फिर इंग्लैंड वुमेन्स वन साइड इस मैच को जीत सकती है। कुछ इस तरीके से आपको रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। इंटरेस्टिंग डिफरेंशियल प्लेस अवेलेबल, उस पर हम लोग फोकस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले करोगे क्या, सिंपली Telegram Channel से ज्वाइन हो जाओ। Because अगर आप लोग टेलीग्राम पे जाके पिछले कुछ मैचेस के रिजल्ट देखते हो, पिछले लगभग 15, 20, 25 मैचेस के रिजल्ट देखोगे तो समझ जाओगे कितना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है पिछले कुछ समय में। तो बिल्कुल Telegram Channel से जुड़ जाओ, सब कुछ Final Updates आपको वहीं पे मिलते रहते हैं। Telegram Channel की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। पिच रिपोर्ट की बात करें दोस्तों तो मुझे लगता है कि आपको एक fresh pitch equal balance provide करेगी, ठीक है। बैट्समैन, बॉलर, स्पिनर सब कुछ आपको यहाँ पे अच्छा करते हुए दिख सकते हैं। यहाँ पे जो लास्ट इंटरनेशनल मैच हुआ था जो 2019 में हुआ था, Australia women's versus England women, Australia women's ने देखो 226 लगाए थे, जिसमें मेगन, मेग लैनिंग ने 100 लगाया था। तो समझ सकते हो। और ऑस्ट्रेलिया की टीम ना कुछ अलग लेवल पे खेलती है, तो उनका मैं ज़्यादा कंपेयर नहीं करूंगा because वो अलग ही लेवल पे खेलते हैं, ठीक है। और इंग्लैंड वुमेन्स 133 ही बना पाई थी, जिसमें स्पिनर्स को 5 विकेट्स, पेसर्स को 6 विकेट्स मिली थी। फिर रिसेंटली सेकेंड जुलाई को यहाँ पे एक डोमेस्टिक टी ट्वेंटी मैच हुआ था, उसमें अगर देखोगे फर्स्ट इनिंग में 116 ही बने थे, जिसमें 5 विकेट पेसर्स को, 2 विकेट स्पिनर्स को मिली थी। और फिर सेकंड इनिंग में 117 बन गए थे, आराम से चेस हो गए थे, 1 विकेट पेसर को, 1 विकेट स्पिनर को। तो इक्वल बैलेंस मेरे हिसाब से देखने को मिल सकता है। इतना स्कोर तो नहीं बनेगा 200 प्लस, बट फिर भी इंग्लैंड वुमेन्स की पहले बैटिंग आती है तो मेरे हिसाब से 160 170 प्लस वो फिर भी बना सकते हैं। इंडिया वुमेन्स 150 160 के आसपास शायद चले जाए, अगर पिछले मैच जैसे शेफाली वर्मा या फिर स्मृति मंधाना एक अच्छा स्टार्ट देती है तो। इंग्लैंड वुमेन्स की बात करें दोस्तों तो पिछले दोनों मैचेस में यही टीम खेली है। I think यही टीम के साथ ये लोग कंटिन्यू करेंगे। फाइनल मैच इंपॉर्टेंट मैच है तो I don't think कि वो लोग कुछ चेंज करेंगे। हुआ क्या दोनों मैचेस में, तो डैनियल व्हाइट ने फर्स्ट मैच में रन बनाए थे, सेकंड मैच में ये फ्लॉप रही थी। अच्छे प्लेयर है टी ट्वेंटीज़ में अच्छा कर लेती है जनरली, इग्नोर मत करना, स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। टैमी ब्यूमंट हम लोगों ने लगभग देखो हर मैच में ट्राई किया, पूरे सीरीज में हर मैच में ट्राई किया। फर्स्ट टेस्ट मैच में ट्राई किया, वहाँ पे रन बने। फर्स्ट ओडीआई मैच में ट्राई किया, वहाँ पे रन बने। Second ODI, third ODI, first T twenty, तीनों मैचेस में ये फ्लॉप रही थी। फिर हम लोगों ने फिर से सेकंड टी ट्वेंटी आई में भी इनको लिया, 59 की पारी खेली थी 50 बॉल में और हम लोगों को अच्छे खासा विन करवा के भी गई थी।
नटालिया सिवर की बात करें तो 55 बनाए थे 27 बॉलर में फर्स्ट मैच में, सेकंड मैच में ये रन आउट हुई थी, तो इग्नोर मत करना, ठीक है, ऑब्वियसली इग्नोर तो नहीं करेगा कोई भी नटालिया सिवर को। हेदर नाइट थोड़ा सा फॉर्म नीचे गया है, पता नहीं क्यों, छः रन बने थे फर्स्ट मैच में, थर्टी बने थे जरूर सेकंड मैच में, बट फिर उसके बाद आउट हो गई थी। रन बना सकती है, बहुत ज़बरदस्त टैलेंटेड प्लेयर है, कभी भी रन बना के आ जा आके जा सकती है। ग्रैंड लीग में इनके कैप्टन जरूर ट्राई करना, स्मॉल लीग में भी लेके चल सकते हो। एमी जोन्स की बात करें, फर्स्ट मैच में अच्छी पारी रही थी 43 की, सेकंड मैच में 11 की पारी, मिडल ऑर्डर में बैटिंग करती है, फर्स्ट इनिंग में बैटिंग होगी तो और भी इंपॉर्टेंट बन जाती है, सेकंड इनिंग में बैटिंग होती है तो थोड़े से इनके इंपॉर्टेंस कम हो जाते हैं, बाकी आपको विकेट कीपिंग से भी पॉइंट दे सकती है और फॉर्म इनका ओवरऑल बहुत अच्छा रहा है। सोफिया डंकले दोनों मैचेस में कुछ रन नहीं बना पाई, सेकंड मैच में तो रन आउट हुई थी, तो मैं ज़्यादा इनको जज नहीं करूँगा because overall form इनका बहुत अच्छा रहा है। टेस्ट मैचेस में, वनडे मैचेस में सब तरफ इन्होंने रन बनाए हैं, तो यहाँ पे रन बना सकती है अगर इनको अच्छे खासे ओवर्स मिलते हैं तो। कैथरीन ब्रून भी रन बना सकती है, सोफिया एक्लेस्टन भी थोड़े बहुत रन बना लेती है, मैडी विलियर्स भी रन बनाती है because ये डोमेस्टिक क्रिकेट में टॉप ऑर्डर में बैटिंग करती है, नंबर तीन नंबर चार पे इनको बैटिंग में भेजा जाता है। बॉलिंग की बात करें कैथरीन ब्रुंट, फर्स्ट मैच में एक विकेट था, सेकंड मैच में इनको कोई विकेट नहीं था, दो मैच में इन्होंने पांच ओवर बॉलिंग अब तक करी हुई है। नटालिया सिवर की बात करें, फर्स्ट मैच में एक विकेट था, सेकंड मैच में भी इनको एक विकेट था, अच्छी बॉलिंग इन्होंने करी है। फ्रेया डेविस फर्स्ट मैच में एक over zero wicket, second match में four over thirty one run one wicket. First match में पूरे बीस ओवर नहीं हुए थे, इसी वजह से आपको दिख रहा होगा दो दो ओवर एक एक ओवर इंग्लैंड वुमेन्स के। सोफिया एक्लेस्टन फर्स्ट मैच में कोई विकेट नहीं, एक ही ओवर बॉलिंग करती है, सेकंड मैच में कोई विकेट नहीं, एक ही ओवर बॉलिंग करी थी, but again very important player है, ड्रॉप मत करना, इग्नोर मत करना, ग्रैंड लीग में आपके कैप्टन भी होनी चाहिए। मैडी विलियर्स फर्स्ट मैच में जीरो विकेट, सेकंड मैच में एक विकेट, दो ही ओवर बॉलिंग करी थी, बहुत ज़्यादा बॉलिंग नहीं करती है। Left handed batsman sorry left handed bats womens कितने हैं उस पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, उस हिसाब से मोस्टली बॉलिंग करती है, बट विकेट लेके जाती है, विकेट टेक करे, ठीक है। सारा ग्लेन दो मैचेस में इनको दो विकेट्स मिली, बॉलिंग ठीक ठाक करी, पिछले मैच में रन पड़े थे बट लेग ब्रेक स्पिनर है तो ऑब्वियसली रन पड़ते, विकेट भी ये लेके जाती है। दोस्तों इंडिया वुमेन्स की बात करें तो दोनों मैचेस में यही प्लेइंग इलेवन रही है। मुझे लगता है कि टीम इसी प्लेइंग इलेवन के साथ कंटिन्यू करेगी because इसी प्लेइंग इलेवन ने पिछला मैच बहुत अच्छे से विन करवाया था इंडिया को, ठीक है। बात करते हुआ क्या तो स्मृति मंधाना दोनों मैचेस में इनको स्टार्ट मिला, दोनों मैचेस में ठीक ठाक रन बने हैं। शेफाली वर्मा पिछले मैच में 48 की क्या पारी रही थी, 38 बॉल में कैथरीन ब्रून को चार बॉल में चार फोर्स लगाए थे। अलग लेवल पे ये बंदी खेलती है, कुछ अलग लेवल पे, और ऐसे ही प्लेयर की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। मुझे लगता है कि वुमेंस क्रिकेट की ये सहवाग, वीरेंद्र सहवाग है, तो देख के चलोगे। हरलीन देओल फर्स्ट मैच में वन डाउन आई थी, नोट आउट रही थी। सेकंड मैच में फिर वन डाउन नहीं आई because इनका अच्छा पार्टनरशिप हो गया था सात आठ ओवर का। उसके बाद हरमनप्रीत कौर ऊपर वो प्रमोट हो गई थी, फिर दीप्ति शर्मा प्रमोट हुई थी, फिर ऋचा घोष प्रमोट हुई थी, तो इनको बैटिंग नहीं मिली थी। अगर जल्दी विकेट गिरती है तो फिर हरलीन देओल वन डाउन आएगी, इनको ट्राई जरूर करना, प्लस ये बॉलिंग करती है। दीप्ति शर्मा की बात करें तो हरमनप्रीत ने हरमनप्रीत कौर ने थर्टी वन की बढ़िया पारी थी ट्वेंटी फाइव बॉल में, मतलब बहुत टाइम के बाद एक कॉन्फिडेंट हरमनप्रीत कौर देखने को मिली और एक बढ़िया सिक्स भी लगाया था। तो अगर इनका फॉर्म रिटर्न आ चुका होगा तो आपको फिर से रन बनाती हुई दिख सकती है। दीप्ति शर्मा ने ट्वेंटी फोर बनाए ट्वेंटी सेवन बॉल में, ऋचा घोष ने आठ बनाए थे नाइन गेंदों में, स्नेह राणा आठ पाँच गेंदों में। देखो इनका ना स्ट्राइक रेट यही आपको देखने को मिलेगा, ninety hundred one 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 zero, इतना इतना इनका स्ट्राइक रेट रहता है, बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नहीं खेलती है। बॉलिंग की बात करें, शिखा पांडे को फर्स्ट मैच में तीन विकेट थी, एक ही ओवर में इनको थी तीन विकेट्स मिली थी, सेकंड मैच में सिर्फ दो ओवर बॉलिंग करी थी। अरुंधति रेड्डी फर्स्ट मैच में तीन ओवर कोई विकेट नहीं, सेकंड मैच में तीन ओवर में एक wicket. Deepti Sharma first match में कोई विकेट नहीं, सेकंड मैच में एक wicket. Poonam Yadav first match में एक विकेट, सेकंड मैच में दो विकेट्स। राधा यादव फर्स्ट मैच में एक विकेट, सेकंड मैच में जीरो विकेट। राधा यादव का first international T twenty match ऐसा गया जहाँ पे इनको कोई विकेट नहीं मिला। I think thirty four to thirty five matches back to back इन्होंने विकेट्स निकाली थी, हर मैच में एक विकेट पर विकेट। बट ये मैच ऐसा था जहाँ पे इनको कोई विकेट नहीं मिला। स्नेह राणा फर्स्ट मैच में जीरो विकेट, सेकंड मैच में जीरो विकेट। हरलीन देओल ने पिछले मैच में बॉलिंग करी थी, कोई विकेट इनको नहीं मिला था। दोस्तों बना लेते हैं स्मॉल लीग की टीम। विकेट कीपर सेक्शन में आपको दो प्लेयर्स खेलती हुई दिखेगी, एक तो एमी जोन्स इंग्लैंड वुमेन्स के लिए प्लस ऋचा घोष इंडिया वुमेन्स के लिए। अगर आप लोग पॉइंट डिफरेंस देखोगे तो सिर्फ चार पॉइंट्स का डिफरेंस है, समझ सकते हो। बट एमी जोन्स ने फर्स्ट मैच में 43 की पारी खेली थी। ऋचा घोष को तो फर्स्ट मैच में बैटिंग नहीं मिली, सेकंड मैच में सिर्फ आठ रन बनाए थे, बट स्टिल सिर्फ चार पॉइंट्स का डिफरेंस है because wicket keeping, wicket keeping से बहुत ज़्यादा पॉइंट्स ऋचा घोष ने दिए हैं कंपेयर टू एमी जोन्स। तो ऋचा घोष को ग्रैंड लीग में बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। लास्ट मैच में भी हम लोगों ने ऋचा घोष को लिया था, ऋचा घोष ने लास्ट मैच के ग्रैंड लीग टीम में लिया था, मैंने जो आपको ग्रैंड लीग टीम दी थी और ऋचा घोष ने ज़्यादा पॉइंट्स दिए थे कंपेयर टू एमी जोन्स। तो ये थोड़ा सा देख के चलोगे। पहली बैटिंग होगी इंग्लैंड वुमेन्स की तो एमी जोन्स को लेना, अगर सेकंड बैटिंग होती है इंग्लैंड वुमेन्स की तो फिर आप लोग ऋचा घोष पे भी रिस्क ले सकते हो, ये चीज़ आप लोग कर सकते हो। चलते बैटिंग सेक्शन में, यहाँ पे पहले एमी जोन्स को ही ले लेते हैं अभी के लिए। बैटिंग सेक्शन में टैमी ब्यूमन, स्मृति मंधाना, शफाली वर्मा, ये आपके टॉप थ्री पिक्स हम लोग लेके चलेंगे। टैमी ब्यूमन को मैंने एक भी मैच में ड्रॉप नहीं किया, मैं यहाँ पे भी नहीं करने वाला। डैनियल वाइट ले भी सकते हो, छोड़ भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये ना कंसिस्टेंट नहीं, इनका career average I think under twenty होगा, ये कंसिस्टेंटली नहीं खेलती, बट जिस मैच में खेलती है उस मैच में बहुत अच्छा खेलती है, तो ट्राई कर सकते हो। हरलीन देओल अगर वन डाउन आती है, मतलब अगर टॉप ऑर्डर मतलब एक विकेट जल्दी गिरती है ओपनिंग की, तो हरलीन देओल को बैटिंग मिलेगी, तो इनको ग्रैंड लीग में रोटेट करना। सोफिया डंकले थोड़े नीचे बैटिंग करती है, बट स्टिल आप लोग एक हाथ टीम में ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में। ऑलराउंडर सेक्शन में नटालिया सीवर, दीप्ति शर्मा में लेके चले वैसे दीप्ति शर्मा को ड्रॉप भी कर सकते हो, पिछले मैच में जरूर एक विकेट था, कुछ रन भी बना के गई थी, बट स्टिल इनको ड्रॉप करने का आप लोग रिस्क ले सकते हो, स्पेशली ग्रैंड लीग में। मैं अभी के लिए इनको लेके चलूंगा, स्मॉल लीग में भी स्मॉल लीग में ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकते। हरमनप्रीत कौर है, हेदर नाइट है, आपके ऊपर आपको किसको लेना है। अगर हेदर नाइट को लेते हो तो फिर आपको और एक आधा क्रेडिट खर्च करना पड़ेगा। मैं आपको आगे समझाऊंगा। कैथरीन ब्रूंट आपके पास है तो ब्रूंट को भी लेना इंपॉर्टेंट पिक बनता है, because है ना डेट्स में आके विकेट लेके जाती है, न्यू बॉल के साथ विकेट्स लेती है, तो ब्रूंट को भी आप लोग बिल्कुल प्रेफर कर सकते हो। स्नेह राणा मोस्टली आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना, कैथरीन ब्रूंट को स्मॉल लीग में भी प्रेफर कर सकते हो। अब चलते बॉलिंग सेक्शन में, सोफी एक्लेस्टन, पूनम यादव, ये मैंने टॉप टू पिक्स इनमें को लेके चलूंगा। शिखा पांडे को पब्लिक ने क्यों लिया है, because 89 points, बस यही एक रीज़न है, बाकी कुछ नहीं, बिकॉज इतने टाइम तक ये ऑलराउंडर सेक्शन में थी तो इनका सिलेक्शन कम था। अब इनको बॉलिंग सेक्शन में डाल दिया गया है, इनके अलावा कोई और प्लेयर नहीं जिन्होंने ज़्यादा विकेट्स निकाली हो, तो पब्लिक शिखा पांडे के साथ गई। मैं इनको इग्नोर कर रहा हूँ अभी के लिए, बट हाँ लेके चलना। मैंने फर्स्ट मैच के वीडियो में बोला था कि शिखा पांडे डेथ में बॉलिंग करेगी जहाँ पे ये विकेट्स निकाल सकती है। फर्स्ट मैच में यही हुआ था, तीन विकेट्स निकाल के गई थी। सेकंड मैच में सिर्फ दो ही ओवर बॉलिंग करी थी, ये भी पॉइंट है, तो थोड़ा देख के चलोगे। मैडी विलियर्स सिर्फ दो से तीन ओवर बॉलिंग कर सकती, इससे ज़्यादा नहीं। सारा ग्लेन आपको पूरे चार ओवर दे सकते हो, तो मैं सारा ग्लेन के साथ जा रहा हूँ। एक तो राधा यादव लेना है, एक तो सारा ग्लेन लेना है, दोनों में से कोई एक ही प्रेफर करना है। मैं अभी के इंग्लैंड वुमेन्स को प्रेफर कर रहा हूँ और सारा ग्लेन के साथ जा रहा हूँ। राधा यादव को भी मैं फाइनल टीम में ले सकता हूँ बिकॉज ये भी बहुत अच्छी विकेट टेकर है। फ्रेया डेविस की बात करें, ट्राई कर सकते हो, विकेट निकाल सकते हो। अरुंधति रेड्डी को पिछले मैच में विकेट थी, इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी अगर एकता बिष्ट खेलती हुई दिखे तो मैं सारा ग्लेन के जगह पर एकता बिष्ट को ले लूँगा, ये चेंज मैं कर सकता हूँ, ठीक है। अभी के लिए आपको लेने हैं दो प्लेयर्स। अभी चलते हैं हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन में। अगर आप लोग यहाँ पे हेदर नाइट को ले लेते हो ना, फिर साढ़े आठ क्रेडिट के साथ आपको कोई और प्लेयर लेना पड़ेगा, या फिर हरलीन देओल, या फिर ऋचा घोष, या फिर बॉलिंग सेक्शन में राधा यादव, या फिर शिखा पांडे, लाइक दिस, आपको ये करना पड़ेगा हो। और अगर आप लोग हेदर नाइट को ड्रॉप करके या फिर हरमनप्रीत कौर के साथ जाते हो तो फिर आपको बैटिंग सेक्शन में डैनियल वाइट मिल सकती है, ठीक है। ये मिल ये चीज़ आपके साथ हो सकती है। तो अभी के लिए हम लोग यही करेंगे और कुछ इस तरीके से हमारी टीम बनेगी। हरमनप्रीत कौर फिर से फ्लॉप हो सकती है, जरूर पिछले मैच में रन बने थे बट यहाँ पे फ्लॉप हो सकती है। तो अगर आपके पास क्रेडिट्स है तो हरमनप्रीत कौर के जगह पे आप लोग बिल्कुल हेदर नाइट के साथ भी जा सकते हो, ये चेंज आप लोग कर सकते हो। दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो obviously Natalie Sciver captaincy default captain, इनको कैप्टनसी दी जानी चाहिए। बात आती है वाइस कैप्टनसी, या फिर सोफी एक्लेस्टन या तो शफाली वर्मा, इन दोनों में से कोई एक मैं सोच रहा हूँ। शफाली वर्मा क्या है ना, रिस्क बहुत होता है, हिट और मिस टाइप प्लेयर, चलिए तो ठीक है, वरना फिर आपको ज़्यादा पॉइंट्स नहीं देती बिकॉज ये बॉलिंग नहीं करती है। सोफी एक्लेस्टन के साथ जाना थोड़ा ज़्यादा सेफ होता है, चार ओवर्स होते हैं, एक विकेट भी लेके जाए तो ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स दे देती है डायरेक्टली, तो वो ठीक होता है। अभी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं अभी के लिए वही करूँगा जो मैंने अब तक किया है, captaincy Natalie Sciver, vice captaincy Sophie Ecclestone, जिसको सेफ जाना है शफाली वर्मा के साथ जाना, बिकॉज अगर आप लोग देखोगे तो उनको वाइस कैप्टनसी का सिलेक्शन ज़्यादा होगा कंपेयर टू सोफी एक्लेस्टन। तो आप लोग ये काम कर सकते हो। दीप्ति शर्मा का परफॉर्मेंस बढ़ चुका है सिलेक्शन, because पिछले मैच के बाद दीप्ति शर्मा को पब्लिक वाइस कैप्टन करके आई हुई है, बिकॉज बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देती है। बट मैं क्या करूंगा, नटालिया सिवर को captaincy, vice captaincy Sophie Ecclestone को दूंगा। आप लोग चाहो तो दीप्ति शर्मा कर सकते हो या फिर शफाली वर्मा कर सकते हो, ये आपका कॉल होना चाहिए। दोस्तों ऐसा ही कुछ टीम मेरी बाकी प्लेटफॉर्म्स पे भी रहेगी, मैं कोई चेंज नहीं करने वाला हूँ। एक काम मैं कर सकता हूँ, हरमनप्रीत कौर को ड्रॉप हरमनप्रीत कौर को ड्रॉप करके हेदर नाइट ले सकता हूँ, यही एक मैं चेंज कर सकता हूँ बाकी प्लेटफॉर्म पे जहाँ पे मेरे पास क्रेडिट्स बचे हुए। बाकी कुछ ज़्यादा चेंज नहीं करूँगा। कैप्टन वाइस कैप्टन सजेशन मेरे वही रहेंगे। ग्रैंड लीग में ये दोनों आपके कैप्टन वाइस कैप्टन होनी चाहिए। अलग अलग टीम में स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा भी होनी चाहिए, बिल्कुल इनको कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई करना ग्रैंड लीग्स में। और ये आपके मिडल ऑर्डर के तीन प्लेयर्स प्लस सॉरी ऑलराउंडर के ऑलराउंडर तीन प्लेयर्स प्लस हेदर नाइट, ये चार प्लेयर्स, ठीक है। ऋचा घोष को ग्रैंड लीग में रोटेट जरूर करोगे विकेट कीपर सेक्शन में। फाइनल टीम के लिए क्या करना है, Telegram Channel से जुड़ जाना। Telegram Channel की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो पसंद आएगा, वीडियो को लाइक जरूर करोगे, कमेंट जरूर करोगे। यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.